पाड़ी
एक मां भी बच्चे को तब तक दूध नहीं पिलाती जब तक कि वो रोने ना लग जाए, लेकिन रोता बिलखता बच्चा तब भी शांत हो जाता है जब उसकी मां मातृत्व के आंचल में उसे छिपा लेती है। लेकिन यहां हम जिस बच्चे की बात कर रहे हैं वो ना तो रो सकता है और ना बिलखना जानता है, ना उसकी मां है जो अपने आंचल की छांव में उसे दूध पिला सके। हम बात कर रहे हैं राजस्थान के Jaisalmer के लाठी क्षेत्र की मुस्कान की। मुस्कान किसी लड़की का नहीं बल्कि एक हिरण के बच्चे का नाम है। मुस्कान और उसकी मां अपने झुंड से बिछड़ गए थे। इसके बाद कुत्तों ने घेर कर उन पर हमला कर दिया। इस हमले में मुस्कान की मां नहीं रही। ऐसे में जंगल में बगैर मां मुस्कान का जीना दूभर हो गया, वो भी ऐसी उम्र में जब उसने ठीक से खड़ा होना भी नहीं सीखा था। लेकिन तब उसे एक परिवार ने न सिर्फ आवारा कुत्तों के हमलों से बचाया बल्कि मातृत्व भाव से पांच महीने तक उसे पाला पोसा भी। बोतल से पिलाया गाय का दूध। हम बात कर रहे हैं Jaisalmer जिले के लाठी क्षेत्र के किरालिया गांव के एक मुस्लिम परिवार की। इस परिवार ने अनूठी मिसाल पेश करते हुए बगैर मां के हिरण के बच्चे की जान बचाने के लिए उसे बोतल से गाय का दूध पिलाया, उसका पालन पोषण कर उसकी जिंदगी बचाई। किरालिया गांव निवासी हाकिम खान ने आवारा कुत्तों का शिकार हुई मादा हिरण की मौत के बाद उसके बच्चे को पांच महीने तक पाला, अपने बच्चे की तरह परवरिश करते हुए गाय का दूध पिलाया, पालन पोषण करके जिंदा रखा और उसे नाम दिया मुस्कान।
ए थारा हरणियो इत केराली गांव में तीन चार महीना पहले ब्योती न रोदो जाना छोरियों ने मिलियो तो मैं ले आया, आ, दूध भी पायो कर्यो, सेवा करी। आज थारे बनी बागाला आ गया, अलविदा करनो दे दनो।
पांच महीने तक पाला, फिर विदाई। हिरण मुस्कान को घर में रखना आसान नहीं था, लेकिन परिवार के बच्चों ने बड़ों के साथ मिलकर मुस्कान का ख्याल रखा। जैसे जैसे मुस्कान बड़ी हुई वो भी हाकिम खान के परिवार का हिस्सा बन गई। लेकिन अब पांच महीने बाद जब मुस्कान को वन विभाग को सौंपा गया तो परिवार के लोगों का दिल भर आया। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी मुस्कान की विदाई के वक्त भावुक हो गए। परिवार का कहना है कि आवारा कुत्तों के हमले होने का डर घर पर भी सताता रहता है, लिहाजा मुस्कान की सुरक्षा को देखते हुए वन विभाग के कर्मियों को सूचना दी गई और हिरण के बच्चे को वन विभाग के सुपुर्द कर दिया गया। NBT ऑनलाइन के लिए Jaisalmer से जगदीश गोस्वामी की रिपोर्ट।